और अभी तीन चार दिन पहले एक बहुत बड़ा आदमी पकड़ा गया जिसके ऊपर नशे की तस्करी करने का आरोप है। ये सारे पार्टी वाले भगवंत मान को गालियां दे रहे हैं कि आपने इस ऐसा क्यों किया। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, नशे के तस्करों को पकड़ना चाहिए कि नहीं पकड़ना चाहिए? दोनों हाथ ऊपर खड़े करके बताओ कि नशे के तस्करों को पकड़ना चाहिए कि नशे के तस्करों को जेल भेजना चाहिए कि नहीं भेजना चाहिए? मैं इन सारे पार्टी वालों को कहना चाहता हूं, हमारी लड़ाई किसी पार्टी से नहीं है, हमारी लड़ाई किसी नेता से नहीं है, हम किसी के खिलाफ नहीं है, हम नशे के खिलाफ हैं। नशे ने हमारे युवाओं को बर्बाद कर दिया, नशे ने एक पूरी पीढ़ी को बर्बाद कर दिया, हमारे बच्चों को बर्बाद कर दिया। नशा बर्बाद, नशा बर्दाश्त नहीं हो सकता। मैं सारी पार्टियों से अपील करता हूं, अगर आपकी पार्टी का नेता भी नशा करता है उसको पार्टी से निकाल दो, उसको पुलिस को सौंप दो। हम सारी पार्टियों से अपील करते हैं, इस नशे के खिलाफ लड़ाई में आप हमारा साथ दो। चाहे किसी पार्टी का नेता हो, उसका किसी को साथ नहीं देना चाहिए। हम किसी पार्टी के खिलाफ नहीं है, किसी नेता के खिलाफ नहीं है, लेकिन नशा बर्दाश्त नहीं करेंगे, किसी हालत में नशा बर्दाश्त नहीं करेंगे। फिर चाहे हमारी पार्टी का भी कोई होगा, उसको बख्शेंगे नहीं हम। एक टाइम था जब पंजाब बेरोजगारी के लिए जाना जाता था। पंजाब के युवा, मैं ये नहीं कह रहा बेरोजगारी खत्म हो गई, अभी भी बेरोजगारी है, काफी बेरोजगारी है, हमें ठीक करनी है। लेकिन आज रोज अखबार उठा के देखो, अखबार के टॉप के ऊपर क्या लिखा होता है, मान साहब ने आज तीन सौ लोगों को नियुक्ति पत्र बांटे, मान साहब ने आज हजार लोगों को नियुक्ति पत्र बांटे, मान साहब ने आज बारह सौ लोगों को नियुक्ति पत्र बांटे। कभी पुलिस की नौकरियां निकल रही हैं, कभी पटवारी की नौकरियां निकल रही हैं, कभी किसी की नौकरियां, इतनी नौकरियां निकल रही हैं। सैंतीस हजार लोगों को नौकरी दे चुके भगवंत मान साहब, सैंतीस हजार लोगों को। कहां से आ रही हैं इतनी नौकरियां? नीयत साफ है। और यह मत सोचना ये पंजाब के अखबार में छप रही है, पूरे देश के अखबार में छपती है। महाराष्ट्र में भी चर्चा होती है, राजस्थान में भी चर्चा होती है, मध्य प्रदेश में भी चर्चा होती है। अरे पंजाब में तो बड़ी नौकरियां निकल रही है। अब लोग कहने लगे हैं कि पंजाब के अंदर नौकरी देने वाली सरकार आ गई है। नौकरियां ही नौकरियां, नौकरियां ही नौकरियां, नौकरियां ही नौकरियां। केवल डेढ़ साल हुए हमारी सरकार को, केवल डेढ़ साल के अंदर पूरा पंजाब के अंदर ऐसी क्रांति आ गई है हर क्षेत्र के अंदर। पहले पंजाब को क्या जाना जाता था? पंजाब को जाना जाता था कि चारों तरफ भ्रष्टाचार है, लूट है, नेता पैसे खाते हैं, कोई काम बिना पैसे के नहीं होता, सारा सरकारी पैसा चोरी हो जाता है। इन नेताओं ने अपने इतना पैसा कमा लिया था, इन नेताओं ने पंजाब के सरकारी खजाने का पैसा चोरी कर करके एक एक नेता ने इतना पैसा कमा रखा है, इनकी सात सात पुश्तें घर बैठ के खा सकती हैं।
अगर भगवंत मान सरकार आपकी डेढ़ साल में बिजली मुफ्त कर सकती है, पैसा है, तो इन्होंने पचहत्तर साल में क्यों नहीं किया? अगर भगवंत मान सरकार आपके लिए अच्छे स्कूल बना सकती है, पचहत्तर साल में इन्होंने क्यों नहीं किया? अगर भगवंत मान सरकार आपके लिए अच्छा अस्पताल बना सकती है, इन लोगों ने क्यों नहीं किया? अगर भगवंत मान सरकार आपको रोजगार दे सकती है, पचहत्तर साल में इन पार्टी के नेताओं ने क्यों नहीं किया? क्योंकि इनकी नीयत खराब थी, इनकी नीयत खराब थी। हमारी नीयत साफ है, बस इतना फर्क है। पहले पंजाब जाना जाता था, चारों तरफ भ्रष्टाचार, चारों तरफ भ्रष्टाचार, चारों तरफ भ्रष्टाचार। जब से हमारी सरकार आई है, रोज अखबार में छपता है, आज इस नेता को कैद हो गई, आज वो नेता पकड़ के जेल में गया। एक भी भ्रष्टाचारी को नहीं छोड़ेंगे। जितना आपका पैसा चोरी किया है उसके गले में हाथ डाल के सारा पैसा निकलवा लेंगे आपका। जितना पैसा ये चोरी कर करके स्विस बैंकों में लेके गए हैं, वो सारा पैसा निकलवा के आपके बच्चों के लिए स्कूल बनवाएंगे, अस्पताल बनवाएंगे। एक एक पैसा इनसे वसूलेंगे दोस्तों। चारों तरफ पंजाब में एक गिरफ्तारी होती है, पूरे देश में चर्चा होती है, अरे पंजाब में एक और भ्रष्टाचारी पकड़ा गया। पंजाब में एक गिरफ्तारी होती है, सारे देश में चर्चा होती है। अब पंजाब बदल रहा है। पहले आप जब काम कराने जाते थे सरकारी दफ्तरों में, आपसे पैसे मांगे जाते थे। मैं ये नहीं कहूंगा सब कुछ ठीक हो गया, लेकिन थोड़ी कमी तो आई है। आई है कि नहीं आई है? थोड़ी कमी तो आई है। अब एक और काम शुरू कर रही है भगवंत मान सरकार। अब आपको सरकारी दफ्तर में काम कराने के लिए जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हमने दिल्ली में करा, आपको एक नंबर दे दिया हमने दिल्ली में 1076। आपको सरकारी दफ्तर में कोई काम है, आपको तहसीलदार के पास जाने की जरूरत नहीं है, आपको पटवारी के पास जाने की जरूरत नहीं है। आप उस नंबर पे कॉल करो, बोलो मेरे को ये काम कराना है, राशन कार्ड बनवाना है, जाति प्रमाण पत्र बनवाना है, ये बनवाना है, वो बनवाना है, बिजली का कनेक्शन लेना है, पानी का कनेक्शन लेना है, जो काम आपको कराना है आप उस नंबर पे कॉल करो। दू उधर से आवाज आती है, हम कितने बजे आपके घर आपका काम करने के लिए आए हैं। आपको दफ्तर जाने की जरूरत नहीं है, सरकारी अफसर आपके घर आएंगे आपका काम करने के लिए। आपको किसी दलाल के पास जाने की जरूरत नहीं है। अब ये सुविधा अभी तक केवल दिल्ली में थी, अब पंजाब में भी शुरू करने जा रहे हैं बहुत जल्दी। Door step delivery of services, आपके घर जो काम आपको सरकारी दफ्तर में कराना है आप उस नंबर पे कॉल करना, आप बताना, अपना एड्रेस बताना, अपना फोन नंबर बताना, आपके घर आके आपका काम करके जाएंगे। किसी को रिश्वत देने की जरूरत नहीं है, किसी दलाल के पास जाने की जरूरत नहीं है, आपके घर आके सरकारी अफसर आपका काम करके जाएंगे।
पूरे देश के अंदर आज चर्चा हो रही है। पहले पंजाब भ्रष्टाचार के नाम से जाना जाता था, आज पंजाब की भगवंत मान सरकार ईमानदारी के नाम से जानी जाती है। दोस्तों, पहले माहौल था इंडस्ट्री छोड़ छोड़ के पंजाब छोड़ छोड़ के जा रही थी। मैंने बड़े किस्से सुने हैं चारों तरफ सुनने में। एक दिन जब पुरानी सरकारें थी, उनके एक नेता की नजर एक ब्रेड की फैक्ट्री पे पड़ गई। उसने ब्रेड वाले को बुलाया और बोला, तेरे गेट से अपने गेट के ऊपर अपना पार्टी का आदमी बिठा दिया कि हर पैकेट के ऊपर इतनी कमीशन देनी पड़ेगी। एक दिन उसकी नजर एक रेस्टोरेंट पे पड़ गई, होटल पे पड़ गई। होटल के मालिक को बुला के कहता है, तेरा होटल मेरे नाम कर दे। उसने मालिक ने मना किया तो होटल के सामने एक फ्लाईओवर बनवा दिया ताकि उसका धंधा चौपट हो जाए। लूट खसोट मची हुई थी, कोई काम करने को राजी नहीं था पंजाब के अंदर। पंजाब के व्यापारी पंजाब छोड़ छोड़ के जा रहे थे, पंजाब की इंडस्ट्री पंजाब छोड़ छोड़ के जा रही थी। अमृतसर देख लो, जलंधर देख लो, लुधियाना देख लो, कहीं भी जितनी इंडस्ट्री थी सारी छोड़ छोड़ के पंजाब चली गई। अब माहौल बदल गया है। कल मान साहब एक फैक्ट्री का उद्घाटन करके आए हैं। नीदरलैंड, नीदरलैंड यूरोप का एक देश है, बड़ा अमीर देश है, अमीर लोग रहते हैं वहां पे, अमीर देश है। वहां से कल एक कंपनी आई है, उस कंपनी ने भारत के अंदर अपनी पहली फैक्ट्री लगाई है, पहली फैक्ट्री। और वो पहली फैक्ट्री कहां लगाई है? मध्य प्रदेश में नहीं लगाई, हिमाचल प्रदेश में नहीं लगाई, वेस्ट बंगाल में नहीं लगाई, राजस्थान में नहीं लगाई, पंजाब के अंदर उन्होंने अपनी पहली फैक्ट्री लगाई है। उनसे पूछा गया कि आपने पंजाब को क्यों चुना, तो उस फैक्ट्री के मालिक ने, कल फैक्ट्री का मालिक भी आया हुआ था राजपुरा के अंदर, राजपुरा के अंदर पहली फैक्ट्री लगी है। उस फैक्ट्री का मालिक कहता है कि मैं भगवंत मान साहब से मिला, मुझे लगा बहुत अच्छे आदमी हैं। मैं यहां के अफसरों से मिला, मुझे अफसर भी बड़ी मदद करने वाले लगे, इसलिए हमने तय किया कि हम पंजाब के अंदर पहली फैक्ट्री लगाएंगे। बहुत बड़ी बात है। एक टाइम था जब पंजाब बदनाम था, जब पंजाब की इंडस्ट्री छोड़ छोड़ के बाहर जा रही थी, मध्य प्रदेश जा रहे थे, हिमाचल प्रदेश जा रहे थे, राजस्थान जा रहे थे, पंजाब की इंडस्ट्री छोड़ छोड़ के जा रही थी। आज दुनिया भर से इंडस्ट्री पंजाब आ रही है। एक और जर्मनी की कंपनी है, उसने लहरा गागा में अपनी एक कंपनी लगाई है, उसने भी पहली फैक्ट्री पंजाब के अंदर लगाई है। एक और जर्मनी की कंपनी है, उसने मर्सिडीज क्या, कौन से शहर में लगाई है? मोरिंडा में। मोरिंडा में एक और जर्मनी की कंपनी है, उसने मोरिंडा के अंदर मर्सिडीज के पार्ट बनाने की कंपनी। पूरी दुनिया से कंपनियां आ रही हैं पंजाब के अंदर। क्यों आ रही हैं? पंजाब का माहौल बदल गया दोस्तों। एक टाइम पंजाब बदनाम था पूरी दुनिया के अंदर, पूरे देश के अंदर। आज पंजाब की चारों तरफ चर्चा है पूरे देश से। अभी जैसे मान साहब ने बताया, संसद में एक प्रश्न पूछा गया कि पिछले एक साल में सबसे ज्यादा छोटी इंडस्ट्री कहां लगी? केंद्र सरकार ने संसद में बताया कि पिछले एक साल में सबसे ज्यादा छोटी इंडस्ट्री पंजाब के अंदर लगी। पिछले एक साल में पचास हजार करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट आ चुकी है पंजाब के अंदर। पचास हजार करोड़ की इंडस्ट्रियां लगनी चालू हो गई अलग अलग कोने कोने में। बहुत जल्दी आपके बच्चों को दो लाख बयासी हजार बच्चों को नौकरियां मिलेगी आपके। पंजाब बदल रहा है बहुत तेजी से। पहले पंजाब के अंदर इतनी लूट खसोट थी, कानून व्यवस्था गड़बड़ाई हुई थी, चारों तरफ गैंगस्टर ही गैंगस्टर थे, चारों तरफ फिरौती मांगी जाती थी, व्यापारी दुखी थे, किसी के पास भी फोन आ जाता था, इतने पैसे पहुंचा दो नहीं तो तुम्हारा ये कर देंगे, तुम्हारा वो कर देंगे। टाइम लगा, जब हमने व्यवस्था संभाली तीन चार महीने तक हमें भी बड़ी मुश्किल हुई, लेकिन आज डेढ़ साल के बाद पंजाब की कानून व्यवस्था, ये हम नहीं कह रहे, इंडिया टुडे वालों ने अपनी सर्वे कराया था। इंडिया टुडे वालों ने अपना सर्वे, इंडिया टुडे बहुत बड़ी इंडिया टुडे मैगजीन है, उन्होंने अपना सर्वे कराया था, पूरे देश में दूसरे नंबर पे पंजाब जो है सबसे अच्छी कानून व्यवस्था आज पंजाब के अंदर है। पंजाब बदल रहा है दोस्तों। एक टाइम था जब पंजाब नशे के लिए जाना जाता था, पिक्चरें बनती थी, उड़ता पंजाब, पिक्चरें बनती थी कि पंजाब में कितना नशा है। चारों तरफ देश में था कि पंजाब तो नशे की राजधानी है देश की। मैं ये नहीं कहता नशा पूरी तरह बंद हो गया, अभी बहुत काम करना बाकी है।